नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Yojana online 4u पर। आज फिर आप सभी के लिए जरूरी खबर लेकर हाजिर हो चुके हैं। अगर आप भी आंगनवाड़ी भर्ती को लेकर इंतजार कर रहे हैं तो यह जानकारी आपके लिए है, क्योंकि सरकार ने तेरह बड़े जिलों में ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू कर दी है। साथ ही आपको बता दें कि हर जिले की अंतिम तिथि अलग-अलग निर्धारित की गई है, जिनकी योग्यता दसवीं पास और बारहवीं पास है। अगर आप भी आंगनवाड़ी भर्ती में आवेदन करना चाहते हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही खास होने जा रही है। शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। एक एक जिले के बारे में बताएंगे किस जिले की क्या अंतिम तिथि है, उसके बारे में भी आपको जानकारी दी जाएगी। बस बने रहेगा हमारे साथ, अंत तक वीडियो को देखते रहेगा। आपसे एक छोटा सा निवेदन है कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया अभी वीडियो को लाइक कर दीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर दीजिएगा ताकि और भी व्यक्ति आंगनवाड़ी भर्ती में आवेदन कर सके, क्योंकि इसके लिए काफ़ी लंबे समय से इंतजार किया जा रहा है। चलिए वीडियो शुरू करते हैं और आपको तमाम जानकारी देते हैं। तो देखिए, यहाँ पर आपको बता दें कि एप्लीकेशन फॉर्म, एप्लीकेशन फ़ीस जो है, यानी कि जो फॉर्म की फ़ीस है वह बिल्कुल ज़ीरो है। यहाँ पर आपकी कोई भी फीस नहीं कटेगी। यहाँ पर लास्ट डेट जिले वाइज है और कंप्लीट ला, फॉर्म लास्ट डेट जो है वह भी आपकी जिले वाइज है। अब यहाँ पर आपको कुछ मेन मेन जो बातें हैं जो आपको पता होना चाहिए उसके बारे में बताते हैं, फिर आपको ज़िले की ओर लेकर चलते हैं, एक एक ज़िले के बारे में आपको बताते हैं। देखिए, अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया, वीडियो को लाइक कर दीजिए और yojana online 4u channel को आप जरूर सब्सक्राइब कर लेगा ताकि आपको हर अपडेट सही समय पर मिलती रहे। यहाँ पर एज लिमिट जो दी गई है वह मिनिमम एज जो है वह अट्ठारह वर्ष है और मैक्सिमम एज जो है वह पैंतीस ईयर है। ठीक है, अब यहाँ पर तमाम रूल आप देख पाएंगे और यहाँ पर जो आंगनवाड़ी भर्ती है यह उत्तर प्रदेश की है। ठीक है, दो हज़ार चौबीस की भर्ती है और उसमें टोटल वैकेंसी जो है वह तेईस हज़ार सात सौ तिरपन है, जिसमें हमने आपको जो जिले बताए हैं उन जिलों में ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। हर जिले की अंतिम तिथि अलग-अलग है।
अब यहाँ पर आज एलिजिबल, अभी आप यहाँ पर एलिजिबिलिटी देख सकते हैं कि क्या-क्या योग्यता है। यहाँ पर आप 10वीं और 12वीं पास देख सकते हैं और जिसमें कैंडिडेट है जो फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं वे केवल यहाँ पर ओनली फॉर फीमेल कैंडिडेट्स दिए गए हैं, ठीक है। और पोस्ट अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो पोस्ट यहाँ पर आंगनवाड़ी कार्यकर्त्री है, तो यहाँ पर कार्यकर्त्री जो है वह आवेदन कर सकती हैं, यानी कि इसके लिए इस पोस्ट के लिए आवेदन किया जा सकता है। अब चलते हैं जिले की ओर, एक एक जिले के बारे में आपको बताते हैं। यहाँ पर अब यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर पहला जो जिला है आपका वह आपका जौनपुर है, जिसमें एक सौ तिरासी पद हैं और अंतिम तिथि 6 नवंबर दी गई है। नेक्स्ट आपका जिला है प्रयागराज, जिसमें 455 वैकेंसी है और 5 नवंबर यहाँ पर अंतिम तिथि दी गई है। उसके बाद नेक्स्ट जिला आपका देवरिया है, जिसमें दो सौ चौवन वैकेंसी है और 9 नवंबर यहाँ पर अंतिम तिथि दी गई है। साथ ही यहाँ पर आप देखेंगे नेक्स्ट जिला आपका गोंडा है। गोंडा में दो सौ तैंतालीस पद है, अंतिम तिथि 5 नवंबर है। इसी प्रकार से यहाँ पर नेक्स्ट जिला आपका बलरामपुर है। अब बलरामपुर में 625 पद है, जिसकी अंतिम तिथि 4 नवंबर दी गई है। नेक्स्ट जिला आपका हरदोई है। हरदोई में पाँच सौ उनचास पद हैं और अंतिम तिथि 29 अक्टूबर 2024 है। नेक्स्ट जिला आपका जालौन है। अब जालौन, जालौन में यहाँ पर दो सौ इक्यासी पद हैं, अंतिम तिथि 31 अक्टूबर दी गई है। अगर आप आंगनवाड़ी भर्ती के लिए योग्य हैं तो आप आवेदन कर सकते हैं। देखिए, आपसे फिर से हम निवेदन करते हैं कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। नेक्स्ट जिला आपका है कुशीनगर। अब कुशीनगर में 245 वैकेंसी है, 29 अक्टूबर अंतिम तिथि निर्धारित की गई है। ध्यान रहे कि आप जिस जिले से हैं आप उस जिले के लिए ही आवेदन करिएगा, आपको किसी दूसरे जिले के लिए आवेदन नहीं करना है, अन्यथा आपका जो फॉर्म है वह रिजेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट जिला आपका है बुलंदशहर, जिसमें 510 वैकेंसी दी गई है और 27 अक्टूबर अंतिम तिथि निर्धारित की गई है। नेक्स्ट जिला आपका है बाराबंकी। बाराबंकी में जो पोस्ट हैं वह तीन सौ उनचास है और अंतिम तिथि यहाँ पर 22 अक्टूबर दी गई है।
नेक्स्ट जिला आपका महोबा है, जिसमें एक सौ छप्पन आपकी पोस्ट है और अंतिम तिथि इकतीस इक्कीस अक्टूबर है, यानी कि आज इसकी अंतिम तिथि समाप्त होने जा रही है। अगर आप जिले के हैं तो आप जल्द से जल्द आवेदन कर सकते हैं। अब नेक्स्ट जिला आपका है कन्नौज। कन्नौज में 138 वैकेंसी है और 27 अक्टूबर 2024 अंतिम तिथि निर्धारित की गई है। नेक्स्ट जिला आपका है वाराणसी। वाराणसी में एक सौ निन्यानवे वैकेंसी है और यहाँ पर 25 अक्टूबर 2024 अंतिम तिथि दी गई है। झांसी है, झांसी में जो है कि यहाँ पर आपकी अंतिम तिथि समाप्त हो चुकी है क्योंकि 17 अक्टूबर इसकी अंतिम तिथि दी गई थी। इसी प्रकार से यहाँ पर और भी ज़िले हैं, हापुड़ है जिसमें एक सौ चौंसठ पद निर्धारित किए गए थे और इसमें 15 अक्टूबर अंतिम तिथि निर्धारित की गई थी। तो ये ज़िले थे जो हमने आपको बताए हैं। इन ज़िलों में सरकार ने ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू कर रखी है, जिसमें आप आसानी से आवेदन कर सकते हैं। और अगर आपका इन ज़िलों में से कोई ज़िला नहीं है तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर अपने ज़िले का नाम बता दीजिएगा, ताकि हम आपके ज़िले की जानकारी भी आपको दे सकें कि आपके ज़िले में कब से ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू की जा रही है। तो ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। I hope आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। यदि आपका कोई भी सवाल है तो सवाल कर सकते हैं, आप सभी के सवालों के जवाब दिए जाएंगे। आपसे निवेदन करते हैं कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करिएगा। चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो Yojana online 4u channel को आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। कोई भी आपका सवाल है तो सवाल करिएगा। और मिलते हैं अपने स्टूडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। आंगनवाड़ी में और भी कई बड़ी जो ज़िले हैं उनमें भर्तियां शुरू होने जा रही हैं। हालांकि कई बड़े ऐसे ज़िले हैं जिनमें अंतिम तिथि समाप्त हो चुकी है। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। धन्यवाद अंत तक वीडियो देखने के लिए।